हेलो दोस्तों, अभी हम Chankya Puri के डिप्लोमेटिक इनक्लेव में fujiarestaurant में आए हैं। मैं हूँ, मेरी वाइफ हैं और मेरी बेटी हैं। हम लोग लंच के लिए आए हैं यहाँ पे और काफ़ी सुंदर ये बाहर का दृश्य भी आप देखें। और अब हम लोग कुछ देर में अंदर एंटर करेंगे और यहाँ का लंच बड़ा अच्छा है और ये बेसिकली ये जापानीज़ रेस्टोरेंट है और यहाँ पे जापानीज़ लोग, चूँकि यह डिप्लोमेटिक एरिया है तो यहाँ पर काफ़ी जापानीज़ लोग आते रहते हैं और यहाँ का खाना, लंच और डिनर बड़ा अच्छा है। ये रात के साढ़े ग्यारह बजे तक ये रेस्टोरेंट चलता है और इसमें रात में करीबन दस बजे भीड़ बहुत हो जाती है और और लोग काफ़ी आते हैं। इसमें जो बेसिकली जापानीज़ लोग, हम लोग सब लोग जानते हैं कि वो लो फैट वाला खाना पसंद करते हैं और ये लो फैट का खाना fujiarestaurant में बहुत ही अच्छे तरह से बनाया जाता है। और ये अब देखें हम एंटर करने वाले हैं और ये भगवान बुद्ध की फ़ोटो भी यहाँ पे लगी हुई है और ये रेस्टोरेंट बड़ा अच्छा, अंदर का व्यू भी आप देख रहे होंगे, बहुत ही शानदार व्यू है और करीबन पचास लोगों की बैठने की अंदर में सिटिंग कैपेसिटी है। टीवी भी लगी हुई है, अच्छी लाइटिंग है और एसी भी बड़ा अच्छा है, न ज़्यादा ठंडा न ज़्यादा गर्म और बहुत अच्छा यहाँ का माहौल भी है। तो अब हम लोगों ने लंच का ऑर्डर किया है और ये लंच बड़ा अच्छा लंच है। बेसिकली हम लोगों ने एक सूप का ऑर्डर किया है, इसका नाम है मिज़ुटाकी सूप और ये सूप बेसिकली चार लोगों के लिए होता है, लेकिन हम लोग तीन लोग में ही इसको खा रहे हैं, सूप को खा रहे हैं, सूप को पी नहीं रहे हैं, चूँकि इसके अंदर टोफू भी है, कैरेट भी है, कैबेज भी है आ, और आपको ये प्रॉन वाला है तो इसमें प्रॉन भी है और काफ़ी अच्छा है। और ये एक तरह से ये फुल लंच ही हो गया है हम लोगों का, क्योंकि इसको अब ख़त्म करने के लिए हम लोग एक दूसरे के ऊपर कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं। और इसका जो Taste है बहुत ही अच्छा Taste है। सब लोगों ने काफ़ी इंजॉय के साथ, इंजॉयमेंट के साथ इसको ले रहे हैं और यहाँ का अंदर का माहौल भी बहुत ही सुंदर है। और ये जो सूप है बेसिकली ये बहुत ही जापानीज़ सूप बड़ी ही फेमस है। और अब हम लोगों का ये खाना ख़त्म हुआ और हम लोग अब निकल रहे हैं और फिर आपको दूसरे किसी रेस्टोरेंट का फ़ोटो विजिट करेंगे तो आपको दिखाएंगे।